कि नमस्ते दोस्तों मार्बल प्लॉरिंग जीते हैं शर्मा में आपका स्वागत है आज मैं यह वीडियो आपको दिखाना जा रहा हूं कि जब भी हमार गर बन जाता तो हमको हम अपना गर के लिए मार्बल का मेजनमेंट कैसे निकलें उसके ही परपस से यह मैंने वीडियो त हम गेलकुलेशन के साथ करें और इसका वेस्टर के से निकलें वो इसके बारे में बता रहा हूं आपको तो सबसे पहले चलिए हम देखते हैं मार्बल फ्लॉरिंग फ्लॉर तो यह 15.6 इंच यह यहां से लिया है और यह 10.6 इंच multiply करके multiply कर देंगे और second यह seal 4 feet ऐसा है 9 inch ऐसा है अगर आप इसको directly calculate करेंगे तो आपका measurement पूरा ही गलत हो जाएगा तो इसके लिए मैंने tables बनाया है जो भी आपका inch आएगा जिसे 10 feet 6 inch आएगा तो 10 तो इसा कैसा रहेगा और 6 inch में आप consistent के ऐसे multiply करेंगे तो आपका correct आजाएगा तो हम 1 से 12 तक मैं आपको बता देता हूँ जैसे यह 1 inch आया तो 0.08 2 inch आया तो 16 3 inch आया 25 4 inch आया 33 5 inch आया 42, 6 आया तो 50 7 आया तो 58 8 inch आया तो 66 9 inch आया तो 75, 10 inch आया तो 83 11 inch आया तो 92 12 inch आया तो वही सेम जो feet है वही feet का feet रहेगा तो चलिए हम ऐसे अब इसकी calculation निकाल लेते है तो सबसे पहले 15 feet 6 inch into 10 feet 6 inch अब हम इसको 6 नहीं लेकेंगे 15 feet 0.50 into 10.50 यह 50 का सा है? यह 6 के नीचे 50 के सा है तो यह हम चलेंगे 6 inch पे तो यह 6 inch है यह 50 यहां से लिए हमने तो इसे ही हम calculation करेंगे तो माना perfect calculation आएगी तो चलिए हम calculation करके दिखते है 15.50 into 10.50 162.75 और अब सीले 4 feet into 0 feet 9 inch अगर 4 feet into 0.9 से कर देंगे तो यह आपका calculation गलत होगा तो इसलिए इसको 4 feet 0 inch से हम और 0.75 अब 75 कहा सा है 9 inch की जगे पर तो यह आप 9 inch में चाहिए इदर यह 9 inch तो यहां से हमने 75 लिया है तो 75 आगया अब total is cutting का measurement मैंने कैसे लिया वह मैं बदत तो आपको 10 feet change 15 feet change 15 feet change और 6 feet change तो 10 feet change जो मैंने लिया है वो यह वाल का 10 feet change 15 feet change और सेम यह भी 15 feet change और यह 3 feet 3 inch यह भी 3 feet 3 inch दोनों को जोड़ जया है तीन तीन 6 feet change तो यह 6 feet change इन सब की जोड़ करेंगे तो 48 feet मनेगा तो हम जो skirting जो हम गरों में use करते हैं वो normally 4 inch की करते हैं तो देखिए आप 48 feet 0 inch into 0 feet 4 inch तो इसको हम एसे करेंगे तो यह अमना रों हो जाएगा तो यह 48 feet into 0.33 यह 0.33 का साय है यह देखिए यह 4 inch यह 4 inch यह 3 33 inch तो आप इसे कल्कुलेशन करेंगे तो इन तीन तीनों को हम जोड़ देते हैं तो टोटल कितना हुआ हुआ हम ना 181.59 अब यह तो clear जो अपना जो marble लगेगा उसका measurement है अगर आप Indian marble लगा रहे हैं तो उसके अंदर 10% वेस्टेड एड करेंगे तो मैंने यह वेस्टेड एड कर दिया तो 18.15 तो टोटल नमार जो बन गया है 199.75 तो हम इसको round figure में 200 कर देते हैं तो इस तरह से हम अपना measurement पूरा गर का निकाल सकते हैं यह Indian marble का measurement है अगर Italian marble का measurement निकालना हो तो process सभी सेम रहेगा calculate भी सभी सेम रहेगा लेकिन उसके अंदर रेस्टेड जो है वो थोड़ा ज्यादा आएगा इसी तरह हम टाइल्स का भी निकाल सकते हैं तो इस तरह से आप अपने गर के लिए आप measurement निकाल सकते हैं अगर मेरा यह चैनल का काम अच्छा लगा हो तो like और subscribe करना ना बुले थैंक्यू